Hello dear students, welcome to my channel RightTrack4need Last video में हमने discuss किया था placentation को Placentation से पहले हमने root, leaf, stem और भी बहुत सारी चीजों को discuss किया था Flower को discuss किया था, Estivation, Hypogynos, Perigynos, Epigynos इन सब का link मैं description में दे दूँगा अब हम discuss करने जा रहे हैं fruit को Fruit क्या होता है, कैसे formation होती है fruit की Fruit हम किसको कहते हैं, इसको discuss करने से पहले अगर आपको कोई doubt हो, कोई question हो, कोई भी query हो तो comment करके जरूर पूछिए, question को तकी importance दीजिए खूब पढ़िया खूब question लगाईए, bigger question लगाया कुछ होने वाला नहीं है, इसलिए question को तो जरूर लगाईए fruit दरसल हमारा जब ovary measure हो जाती है, ripened ovary को हम लोग fruit बोलते हैं, यह जो fruit होता है, वो fertilized ovary से भी बना हुआ हो सकता है unfertilized without fertilized ovary के भी बना हुआ हो सकता है जब हमारा fruit bigger fertilization के बनता है, without fertilization बनता है तो हम उसको बोलते हैं, parthenocarpic fruit, यह जो parthenocarpic fruit होते हैं parthenocarpic, इस process को, जिस process से यह बनते हैं, यानि without fertilization बनते हैं हम लोग बोलते हैं, parthenocarpic, यह parthenocarpic हम लोग oxyn hormone की help से, PGR में से होता है oxyn, oxyn की help से हम parthenocarpic induce भी कर सकते हैं ऐसे, जो fruit होते हैं, उनकी एक खास feature होता है यह fruit जो होते हैं, वो seedless होते हैं, जैसे हमारे पास example होता है, banana का banana जो होता है, वो seedless होता है, और इसको हम लोग बोलते हैं, parthenocarpic, बनता हैं हमारा without fertilization के, अब जो हमारी ovary की wall होती है, वही fruit wall में convert होती है उसको हम लोग बोलते हैं, pericarp, अब यह pericarp, fleshy भी हो सकती है और dry भी हो सकती है, अगर यह fleshy होती है, तो यह divide होती है epicarp, mesocarp और endocarp, अलग-अलग fruit में अलग-अलग यह हो सकती है यह नाम तो सभी के यही रहेगा, epicarp, mesocarp और endocarp, लेकिन mango के case में जो हमारा epicarp होती है, वो समझ लीजी, जो peel होता है, जो छिलका होता होता है epicarp, जबकि mesocarp जो होता है, जिसको हम खाते है, edible portion जो होता है, वो होता हमारा mesocarp, जबकि hard अंदर वाला जो होता है material उसको हम लोग बोलते है, endocarp, pericarp, endocarp और mesocarp, mango के case में well differentiated होता है, जबकि जो हमारा coconut होता है, उसमें mesocarp fibrous होता है, इसमें जो mesocarp होता है, coconut के case में, वो होता है हमारा fibrous, अब जो हमारा ये coconut और mango है, जो दो ही CRT में दो ही example डिसकस किये गए, बहुत सारी example होते हैं, जैसे plum हो गएरा भी है, कि इनको हम dupe भी कहते हैं, इनकी खास बात क्या होती है, कि ये हुए होते हैं, बने हुए होते हैं, सुपीरियर ओवरी से, इसको हम डियूप भी बोलते हैं, हमारे पास, दो example यहाँ पर CRT में दी हुए है, mango और coconut, बहुत सारे और example होते हैं, जैसे plum है, ये साब होते हैं, इसमें अगर आपको कोई doubt हो, कोई question हो, डियूप के लगाईए, question को important दीजिए, ठीक है, thank you.